तो दोस्तों एक तरफ जहां पे भारत के द्वारा 114 फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर तैयारी किया जा रहा है और माना जा रहा है कि इसी साल के अंदर इस डील को लेकर एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया जा सकता है, तो वहीं पे दूसरी तरफ भारत अपना खुद के फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट मतलब AMCA programme को भी तेज रफ्तार से आगे बढ़ा रहा है, जिससे अब संभावना ये है कि शायद 114 फाइटर एयरक्राफ्टों में से पहला एयरक्राफ्ट और AMCA Mark 1 का भी पहला एयरक्राफ्ट लगभग एक ही समय में आए। इवन दोस्तों खबर ये भी है कि भारत ये जो मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट का टेंडर है, इसके तहत ऐसे 4.5 जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को ढूंढ रहा है जिनमें फिफ्थ जनरेशन के टेक्नोलॉजी को भी एकोमोडेट किया जा सके। अब दोस्तों इसके साथ साथ बड़ा सवाल यह है कि लगभग अगर सेम समय में दोनों ही एयरक्राफ्ट इंडियन एयरफोर्स को मिलने वाला है तो भारत की तरफ से क्यों 114 फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने की तरफ आगे बढ़ाया जा रहा है, जबकि भारत के सामने AMCA के रूप में एक प्रॉपर फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट है जो बड़े मात्रा में खरीदने पे भारत की आवश्यकताओं को पूरा कर सकेगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसी विषय के बारे में बताऊंगा और साथ में ये भी बताऊंगा कि कैसे AMCA को बड़े मात्रा में खरीदना एक बेहतरीन डिसीजन हो सकता है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों फिलहाल कुछ रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स एडिशनल 36 राफेल एयरक्राफ्टों को ना खरीद के 114 फाइटर एयरक्राफ्ट मतलब मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट के टेंडर को आगे बढ़ाने का तैयारी कर रहा है। संभावित साल 2022 मतलब इसी साल के अंदर इंडियन एयरफोर्स की तरफ से इन एयरक्राफ्टों के टेंडर को लेके कोई बड़ा खुलासा किया जा सकता है और एयरक्राफ्ट के टेंडर को आगे बढ़ाने को लेके एक नया कदम उठाया जा सकता है। दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो 114 फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदना है, इसके लिए भारत करीब करीब 1,25,000 करोड़ रुपए तक खर्चा कर सकता है। इवन साथ ही साथ ये भी खबर आ रहा है कि इस टेंडर के तहत भारत जो 4.5 जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल करने का इरादा बनाया है, उनमें कुछ ऐसा बदलाव भी भारत चाहता है जो इन एयरक्राफ्टों को फिफ्थ जनरेशन के टेक्नोलॉजी से भी लैस करने में मददगार हो। मतलब टेंडर के तहत भारत ऐसे 4.5 जनरेशन के एयरक्राफ्टों को हासिल करेगा जिनमें फिफ्थ जनरेशन के टेक्नोलॉजी भी हो। दोस्तों बेसिकली रिपोर्ट के मुताबिक भारत ऐसे आवश्यकताओं को इन एयरक्राफ्टों में इसीलिए जोड़ना चाहता है ताकि भविष्य में भी इंडियन एयरफोर्स के इन एयरक्राफ्टों में भविष्य के लड़ाई लड़ने का कैपेबिलिटी हो और भविष्य के फाइटर एयरक्राफ्टों के सामने इन एयरक्राफ्टों को एक उपयोगी एयरक्राफ्ट के रूप में देखा जा सके। मतलब एक तरीके से आज के दिन भी अगर एयरक्राफ्ट खरीदा जाता है तब भी भारत भविष्य के उपयोगिता के ऊपर काफी अधिक ध्यान रखा है। और दोस्तों इसी वजह से ही सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर भविष्य के आवश्यकताओं को अभी से ही देखा जा रहा है तो क्यों भारत 4.5 जनरेशन के एयरक्राफ्टों की तरफ ही फोकस कर रहा है, बल्कि भारत अभी से फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों को भी अपने बेड़े में शामिल करने का तैयारी कर सकता है। दोस्तों फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट के संभावनाओं को थोड़ा अलग रखे और इस टेंडर को अगर देखे तो आपको पता चलेगा कि इस टेंडर में कई तरीके के एयरक्राफ्टों का ऑफर भारत को अब तक हो चुका है, जिनमें फ्रांस के डैसॉल्ट एविएशन के राफेल एयरक्राफ्टों से शुरू करके यूरोपियन मल्टीनेशनल कंपनी के द्वारा निर्माण किया हुआ यूरोफाइटर टाइफून, स्वीडन के साब ग्रुप की तरफ से निर्माण किया हुआ JS-39 Gripen E जैसे एयरक्राफ्ट और अमेरिका के लॉकहीड मार्टिन कंपनी की तरफ से निर्माण किया हुआ F-21 बोइंग कंपनी की तरफ से निर्माण किया हुआ FA-18 super hornet और बोइंग F-15EX के साथ साथ रशिया के मिकोयान कॉर्पोरेशन की तरफ से निर्माण किया हुआ MiG-35 और सुखोई कॉर्पोरेशन की तरफ से निर्माण किया हुआ सुखोई Su-35 जैसे एयरक्राफ्ट भी शामिल है। पर इन सभी एयरक्राफ्टों में से डैसॉल्ट एविएशन के राफेल एयरक्राफ्टों को ही सबसे आगे के एयरक्राफ्ट के रूप में देखा जा रहा है और माना जा रहा है कि अगर इन एयरक्राफ्टों में से इंडियन एयरफोर्स के द्वारा किसी एयरक्राफ्ट को चुना जाता है तो सबसे अधिक संभावनाएं राफेल एयरक्राफ्टों का ही है। पर अगर कीमत को देखा जाए तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि राफेल एयरक्राफ्टों की कीमत एक तरीके से इन एयरक्राफ्टों के लिए एक डिसएडवांटेज हो सकता है। फिलहाल रिपोर्ट के मुताबिक एक राफेल एयरक्राफ्टों का कीमत करीब करीब 120 मिलियन डॉलर है। और दोस्तों वहीं पे दूसरा बड़ा सवाल ये उठता है कि अगर भारत के द्वारा 120 मिलियन डॉलर खर्चा किया जा रहा है तो क्यों ना 4.5 जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को ना खरीद के 5th generation के फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदे। दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि 100 मिलियन डॉलर में भारत को 5th generation के फाइटर एयरक्राफ्ट भी मिल सकता है और अमेरिका के F-35 जैसे एयरक्राफ्टों को भी 100 मिलियन डॉलर में अमेरिका कई सारे देशों को प्रोवाइड कर चुका है। पर यहाँ पे भारत के मामले में कुछ अलग हो सकता है क्योंकि कई सारे देश ऐसे हैं जिन्हें अमेरिका 5th generation के फाइटर एयरक्राफ्टों को कम कीमत में दे रहा है, जो डेवलपमेंट में अमेरिका के पार्टनर रह चुका है और डेवलपमेंट के दरमियान ही डेवलपमेंट कॉस्ट के एक बहुत बड़े हिस्से को वो देश बेयर कर चुका है। दोस्तों अमेरिका के 5th generation fighter aircraft F-35 से अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो भारत के सामने अन्य ऑप्शन भी है, जैसे कि रशिया के सुखोई Su-57 और भारत के खुद के निर्माण किए जाने वाले AMCA Mark 1। वैसे अगर सुखोई Su-57 को देखा जाए तो इसमें कई तरीके के खामी होने की वजह से भारत इसके बेस पे निर्माण किए जाने वाले FGFA project से ऑलरेडी अपने आप को बाहर कर चुका है। लेकिन वहीं पे अगर AMCA Mark 1 को देखा जाए तो ये 114 4.5 जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के तुलना में भारत के लिए अधिक बेटर रहेगा। दोस्तों फिलहाल अगर एयरक्राफ्टों के टाइमलाइन को ही कंपेयर किया जाए तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि अगर इंडियन एयरफोर्स के द्वारा साल 2023 तक भी MRFA project के अंतर्गत किसी एयरक्राफ्ट को खरीदा जाएगा उसका डिसीजन ले भी लिया जाता है, तब भी इन एयरक्राफ्टों को इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में आने के लिए कम से कम 2028 तक इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि इसके बाद 2 से 3 साल कम से कम एयरक्राफ्टों के नेगोशिएशन और कॉन्ट्रैक्ट हस्ताक्षर करने को लेके काम चलेगा, जबकि उसके बाद 4 से 5 साल एयरक्राफ्टों के लोकल प्रोडक्शन सेटअप और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के बाद एयरक्राफ्टों के रोल आउट हो सकेगा। दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि लगभग उसी टाइम में ही इंडियन एयरफोर्स के लिए बनाए जाने वाले पहला 5th generation के फाइटर एयरक्राफ्ट मतलब AMCA Mark 1 को भी प्रोड्यूस करने का इरादा रखा जा रहा है। फिलहाल के रिपोर्ट के मुताबिक साल 2024 में AMCA एयरक्राफ्टों के फर्स्ट फ्लाइट को एक्सपेक्ट किया जा रहा है और साल 2025-26 के दरमियान एयरक्राफ्टों के लिमिटेड सीरीज के प्रोडक्शन शुरू हो सकता है, जबकि लार्ज स्केल में इन एयरक्राफ्टों को साल 2029-30 में प्रोड्यूस करने का इरादा बनाया जा रहा है। मतलब AMCA और MRFA एयरक्राफ्टों के टाइमलाइन में भी ज्यादा कुछ अंतर नहीं होगा और भारत जब तक 4.5 जनरेशन के एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल करेगा लगभग उतने समय तक भारत के लिए अपना खुद का 5th generation के फाइटर एयरक्राफ्ट भी तैयार हो जाएगा। इवन दोस्तों प्राइस फैक्टर भी एक बहुत बड़ा विषय है, क्योंकि माना जा रहा है कि अगर इंडिया में MRFA project के अंतर्गत एयरक्राफ्टों को निर्माण किया जाता है तो कम से कम इन एयरक्राफ्टों के लिए भारत को 100 से 130 मिलियन डॉलर पर यूनिट खर्चा करना पड़ेगा, जबकि इसी प्राइस में इंडिया को 5th generation की इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट मिल सकता है जो कि MRAA प्रोजेक्ट के अंतर्गत खरीदे जाने वाले किसी भी एयरक्राफ्ट के तुलना में अधिक कैपेबल और अधिक आधुनिक होगा। फिलहाल अगर AMCA एयरक्राफ्टों के एक्सपेक्टेड ऑर्डर को देखा जाए तो माना जा रहा है कि मार्क 1 वेरिएंट के AMCA एयरक्राफ्टों को शायद 2 से 3 स्क्वाड्रन इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में शामिल किया जाए, जबकि मार्क 2 वेरिएंट के 5.5 जनरेशन के एयरक्राफ्टों को थोड़े अधिक मात्रा में, मतलब करीब करीब 5 स्क्वाड्रन के ऐसे एयरक्राफ्टों को इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में शामिल किया जाएगा। जबकि दोस्तों ये फिलहाल इनिशियल प्लान है, जबकि इस प्लान में तब्दीली हो सकता है और इंडिया बड़े मात्रा में ऐसे एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल कर सकता है। पर MRFA project और AMCA को अगर एक साथ देखा जाए तो MRFA को कैंसिल करके खाली AMCA के तहत आगे बढ़ना एक तरीके का रिस्की भी हो सकता है, क्योंकि अब तक भारत का इतिहास रह चुका है कि कैसे भारत के डिफेंस प्रोजेक्टों में डिले होता है। इवन अगर तेजस एयरक्राफ्टों को ही देखा जाए तो ये भी कई साल डिले रह चुका है। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि तेजस एयरक्राफ्टों का ही इस्तेमाल करके भारत द्वारा MiG-21 जैसे एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने का इरादा बनाया गया था, लेकिन यह प्रोजेक्ट डिले होने के कारण ही एक तरीके से देखा जाए तो इंडियन एयरफोर्स के स्ट्रेंथ फिलहाल इतने घटा है। जबकि दूसरी तरफ यही चीज AMCA के साथ अगर हुआ और AMCA को फोकस करके MRFA जैसे प्रोजेक्ट को रद्द किया जाता है तो भविष्य में इंडियन एयरफोर्स के स्ट्रेंथ और भी घट सकता है। पर दोस्तों नो डाउट MRFA project के अंतर्गत जिन एयरक्राफ्टों को खरीदने का इरादा बनाया जा रहा है और जिस टाइमलाइन के तहत इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाया जाना है उसमें AMCA feature wise और टाइमलाइन वाइज बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। पर सबको डिपेंड करता है एयरक्राफ्टों के सही टाइम पे रोल आउट, फर्स्ट फ्लाइट और इंट्रोडक्शन का। दोस्तों फिलहाल AMCA project को देखा जाए तो माना जा रहा है कि इसके कई सारे हिस्से के ऊपर काम लगभग खत्म हो चुका है और जल्द ही एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइप के निर्माण का शुरुआत हो सकता है। दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि AMCA एक सिंगल पायलट वाले twin engine stealth multi role fighter aircraft होगा, जिसका लंबाई करीबन 18 मीटर मतलब 59 फीट 1 इंच, हाइट करीबन 4.8 मीटर मतलब 15 फीट 9 इंच और विंग एरिया करीबन 39.9 मीटर स्क्वायर मतलब 429 स्क्वायर फीट के आसपास होगा। इसके एम्प्टी वेट करीबन 11,000 किलोग्राम और ग्रॉस वेट करीबन 18,000 किलोग्राम के आसपास होगा, जबकि एयरक्राफ्ट के मैक्सिमम टेक ऑफ वेट 25,000 kilogram के आसपास हो सकता है। एयरक्राफ्ट के फ्यूल कैपेसिटी भी करीबन 6,500 किलोग्राम के आसपास होगा, जबकि इसके पेलोड क्षमता करीबन 7,000 किलोग्राम होगा, जिनमें 2,000 किलोग्राम इंटरनल पेलोड और 5,000 किलोग्राम एक्सटर्नल स्टोरेज में कैरी किया जा सकेगा। फिलहाल एयरक्राफ्ट में दो मॉडिफाइड GE414 इंजनों को इस्तेमाल का इरादा बनाया गया है, जो कि आफ्टर बर्नर से लैस होगा, जबकि इसमें बाद में इंडिजीनियस 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों का इस्तेमाल होगा। रिपोर्ट के मुताबिक ये जो AMCA aircraft होगा ये अधिकतम मार्क 2.15 के रफ्तार से ट्रैवल कर सकेगा, जबकि इसके सुपर क्रूजर मोड में ये एयरक्राफ्ट मार्क 1.82 के रफ्तार से ट्रैवल कर सकेगा। एयरक्राफ्ट का रेंज भी करीब करीब 3240 किलोमीटर के आसपास होगा, जबकि एयरक्राफ्ट के फेरी रेंज करीब करीब 5324 किलोमीटर होगा। एयरक्राफ्ट के कॉम्बैट रेडियस करीब करीब 1620 किलोमीटर होगा, जबकि इसके सर्विस सीलिंग 20,000 मीटर या फिर कहे तो 65,000 फीट के आसपास होगा। हथियार के रूप में एयरक्राफ्ट में एक 23 मिलीमीटर के कैनन के इस्तेमाल करने का इरादा बनाया जा रहा है, जबकि इसमें टोटल 14 हार्ड पॉइंट होगा, जिनमें इंटरनल और एक्सटर्नल हार्ड पॉइंट दोनों ही शामिल है। एयरक्राफ्ट में S-8 rocket air to air missile के रूप में अस्त्र IR, अस्त्र मार्क 1, अस्त्र मार्क 2, अस्त्र मार्क 3 और NGCCM जैसे मिसाइल का इस्तेमाल होगा, जबकि एयर टू ग्राउंड मिसाइल के रूप में इसमें ब्रह्मोस NG stunt missile और रुद्रम 1 मिसाइल का इस्तेमाल होगा। लेजर गाइडेड बॉम्ब के रूप में इसमें भारत द्वारा डेवलप किया हुआ सुदर्शन बॉम्ब और प्रिसीजन गाइडेड एमुनिशन के रूप में इसमें भारत द्वारा ही डेवलप किया हुआ high speed low drag 100, 250, 450 और 500 सीरीज के बॉम्ब्स के साथ साथ DRDO के स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन और ग्लाइड बॉम्ब होगा। जबकि एवियोनिक्स के रूप में इसमें electronic and radar development establishment की तरफ से डेवलप किए जाने वाले उत्तम active electronical scan array radar का इस्तेमाल किया जाएगा। कुछ रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है कि इसमें भारत डायरेक्ट एनर्जी वेपन मतलब लेजर वेपन का भी इस्तेमाल करना चाहता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।